अगर आपके पास इंडियान डाविंग लेसेंस हैं तो आप इंडिया में कोई भी एस्टेट में कोई भी डिस्टिक में आप ड्राइविंग कर सकते हैं लेकिन आप होरण में विद्योसों में ड्राइविंग करना चाहते हैं तो आपके पास एक इंटरनेशनल को चला सकते हैं तो मैं आपको step by step दिखाने वाला हूं कि किस तरीका से आप इंटरनेशनल ड्राइविंग लेसेंस के रिए आप अप लाइक करेंगे सोगाज में इंजिनियर राजा और मैं आप से स्टेस करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को पर लेजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो स्पाहिए आप रुजाना चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं शॉट अंसे टाउट अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अंशिक इट्रनेसा डाविंग ऑडियो डारिशंस और इंटरनेस्नल डााविंग पर्मिट दोनों स्यमी होते हैं लेकिन बहुँ ऐसे एंसे लोग हैं जो इन दोनों को अलग-अलग समझते हैं, वो समझते हैं कि! इंटर को बता दूब युका रिए इंट्व्यविंग लि के लिए कौन कौन सी डॉकुमेंट की जरूवत होती है international ड्याइविल एक्सेंस वर्माने के लिए आपके पास ड्युकुमेंट का होना बहुत ही जरूरी है सबसे पहले है फॉर्म फोरे अप्लिकेशन फोर इंटरनेशनल डाइविल एक्सेंस तो इसका लिंक आपको वीडियो डिस्ट्रिप्शन में मिल जाएगा जहां से आप जाके ड्रैक्ट इस फोर्म को आप डाउनलोड करके ओपन कर सकते हैं इसके बाद इसको आपको क्या करना फिल अप करना है आपको यह फोर्म को फिल अप कर लेना है यहां देख रहेंगे फिल अपने आर्टियो का नाम लगानी है इसकोल डोंगर के नीचे आएंगे यहां पर देख रहे हैं कि कौन-कौन से वेहिकल के लिए आपको यहां पर पर्मिट मिलेगा इसके साथ ही यहां पर अपना पूरा नाम यहां पर डालेंगे यहां पे नाम कैसे डालना है जैसे अगर आपका नाम है या किसी के नाम है मुहम्मद मसीर रजा तो यहां पे पहले वो क्या करना है यहां पे पहले डालेंगे मुहम्मद मसीर रजा तो पहले रजा डालेंगे इसके बाद मसीर डालेंगे इसके बाद मुहम्मद डालेंगे अगर आपका नाम है राज कुमार तो पहले आप डालेंगे कुमार इसके बाद यहाँ पे आपको डालना है राज इसी तरीके से यहाँ पे जो है नाम में आपको यहाँ पे डाल देना है इसी तरीके से यहाँ पे जो है फादर्स या हस्बं यहां पर नाम यहां पर डाल देना यहां पर पूरा एड्रेस आ जालाsed जो पर जेंट यहां पर जहां पर आपको पर ज्यंडरेस जहां पर रहते हैं तो उस समद आ आपके बड़ी पर कोई कटा फटा कर निसान हो तो ये आप यहां पे डाल देंगे यहां पर 2 है उप्षन यहां पर आप कोई भी एक डाल सकते हैं यहां पर अपना ब्लड गुरूप जो भी आपका ब्लूड गुरूप है जिसे किसी का भी पर बी-पॉजेटिव होता है या क पूरा जा रहा है कि अगर आपको सजा होई कोई case में तो यहाँ पर उसका details दालेंगे नहीं तो इसको आप यह सही छोड़ देंगे नीचे पूछा जा रहा है कि क्या आपको कभी driving लेशन्स के लिए अगर ऐसा कुछ नहीं है तो इसको आप ब्लैंक ही छोड़ देंगे इस अप्लिकेशन के साथ में आपको टीन रिसेंट पासपोर्ट सायज फोटो आपको लगानी है देखेए यहां पको ड्रावन डालना है यहां डेडर ना है यहां कब इसू रभा धव गलीज है वह को यहां पर डाल देनी है इसके बाद यहां पर अपने स्गिनेचर करना है यहां पे आप date डाल देंगे जो भी date है जिस date में आप form फिलब कर रहे हैं वो date यहां पे आप डाल देंगे इसके form को fill up करते ही यह आपका जो है form 4A International Diary lessons के लिए यह बिल्कुल ready हो चुका है बिल्कुल तयार है इसके बार आपको form 1A fill up करना है इसका link भी आपको वीडियो के description में मैंने दे दिया है जहां से जाने के बाद इसको download करेंगे यह form को medical doctor ही fill up करेगा या कोई register ही इसको fill up करेगा तो यहां पर देख रहे हैं कि यहां पे जो है form 1A medical certificate तो यह आपका medical certificate होता है तो यह doctor या कोई register ही इसको यह फिलप करेगा इसके बाद यहां पर आपको पासपोर्ट साज फोटो डालेंगे यहां पर अप्लिकेंट का नाम आ जाएगा यहां पर इसको डिकलेशन को आपको yes no में इसका जवाब देना है इसके बाद एक्सकौल्ट नीचे आएंगे नीचे आने के बाद यहा पर नाम डालेगा कि मैंने इसके एक्जामिन किया है इसके बाद यहां पर इसको डोर करके नीचे आने के बाद यहां पर शीव पर में आपको सिनेचर कर देना नीचे में नहीं करना कि जब भी आप signature करेंगे तो उपर में करेंगे तो आपको signature यहाँ पर उपर में करनी है ये medical certificate जो भर लेंगे तो ये आपको international driving license के लिए बिल्कुल ready है बिल्कुल तैयार हो चुका है third document आपको ये आजाता है अधार कर ये citizenship और date of birth का proof होता है ये आप नहीं भी देंगे तभी चलेगा क्योंकि अगर आपको जो है fourth document आपको देना परेगा passport तो जब आप passport दे रहे हैं तो आप समझाए कि आपको अधार कर का कोई जरूरत नहीं परेगा passport भी देना होता है तो passport खुद में ही एक citizenship है और date of birth का proof है तो आप अधार कर नहीं भी देंगे तो भी चलेगा आपको passport देना ही देना है 5 document है भीजाए भीजे की आपको एक फोटो कोपी देनी होगी जो आपको इस तरीका से रहेगा और 6 document है आपको फ्लाइट टिकट तो आपको फ्लाइट टिकट भी आपको देनी होगी बहुत सारे ऐसे RTO है जो flat ticket नहीं मांगते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे जो है RTO जो flat ticket भी मांग देते हैं तो आपको flat ticket भी ready रखना है तो यह जितने document है आपको सभी को ready रखना है और आपको जाना है RTO office इसको जितने document है यह सभी document को आपको लेके जाना है को आपको किया जाता है तो वहां पे आपको यह करनी होगी कहले होते था फॉटी थई रूस्वा अब यह क्ट ताउजेंट रुपीज मतलब एक हजार रुपी वहां पे अब आपको लगेंगे इंटरनेशनल ड्राइविग लैसेंस को यह स्पेसल ड्राइविग लैसेंस नहीं होता है बल्कि यह इंडियान ड्राइविग लैसेंस को ही ट्रांसलेट कर देता है कुछ फॉर्मेट में जो उसको बोला आता है इंटरनेशनल ड्राइविग लैसेंस यह अलग लग नहीं है तो आर्टियों के पास एक फॉर्मेट होता है जो अपने इंडियान ड्राइविग लैसेंस को एक फॉर्मेट पर उसको शेंड लेप सिर्ट देटा है तो वहीं हो जाता है इंटर्नेशनल डायां में इसमें आपको जाना है और जितने दोकिमेंट है वह सभी लेकर आपको आपको डिक्राइब को के लग तो जाएगा इसके बाद जो है आपको इंटरनेशनल ड्राइविंग लेशन्स मिल जाएगा इंटरनेशनल ड्राइविंग लेशन्स कोई अलग नहीं होता है इंटरनेशनल ड्राइविंग लेशन्स के कुछ फॉर्मेट होते हैं आठ्कियों के पास जो उसको कुछ लेंगवेज में इसको चेंज कर देते हैं तो व प्रमेट में कुछ लेंग्रेस में उसको चेंज कर रहेते हैं तो वही हो जाता है इंटरनेंशनल ड़ाइविक लेस्ट यह आपको 2-5 दिन में आपके आई रिटर्टिक हो रहता है और वह आपको उससे पच्क दिल में आपको मिल दाथ है कि आयरे तो आधा है